श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, कल Navratri ki shashti tithi है, यानी कि छठा दिन है, देवी कात्यायनी को समर्पित है और इस दिन माँ दुर्गा के कात्यायनी स्वरूप की पूजा की जाती है। आपको बहुत ही आसान सा उपाय करना है। देखिए, माँ कात्यायनी का ये उपाय करने मात्र से आपके घर में जो भी क्लेश होगा वो भी दूर होगा और साथ ही साथ कई दिनों से यदि आप प्रयास कर रहे हैं विवाह के लिए तो आपको ये उपाय करना चाहिए। शीघ्र विवाह के योग भी बनते हैं, साथ ही साथ मन चाहा जीवन साथी भी आपको मिलता है। बहुत ही खास ये उपाय है यदि आपका विवाह नहीं हो पा रहा है तो। साथ ही साथ यदि आपके घर में पति पत्नी में लड़ाई चलती है, पति पत्नी एक दूसरे की बात नहीं मानते हैं, तो नवरात्रि के छठा दिन जो है माँ कात्यायनी का ये बहुत ही खास होता है। आपके घर से ग्रह क्लेश को भी दूर करता है। तो बहुत ही आसान सा ये उपाय है, मात्र शहद से आपको ये सुंदर सा उपाय करना है। देखिए, पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव के यदि आप सच्चे भक्त हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, इस उपाय को बिल्कुल ध्यान से समझना। आपको लेना है मात्र एक पान का पत्ता, मात्र एक पान का पत्ता आपको लेकर के आना है और उसी से ये उपाय करना है। पान का पत्ता लेंगे, एक चम्मच शहद लेंगे, साथ में एक दीपक आपको तैयार करना है। लंबी बाती का दीपक होना चाहिए जिसके अंदर लाल रंग की बाती होनी चाहिए, मोली के धागे की बाती होनी चाहिए। साथ ही साथ इसके अंदर एक चुटकी हल्दी डालना है और घी का दीपक ये होना चाहिए। ये आपको ले करके आपके घर के कुल देवी के सामने आपको बैठ जाना है। कुल देवी की फोटो है तो उनके सामने बैठ जाइए, माँ दुर्गा की फोटो है तो उनके सामने बैठ जाइए, उनके सामने कर सकते हैं। साथ ही साथ यदि आपके घर में माता लक्ष्मी की फोटो है तो उनके सामने भी कर सकते हैं। और साथ में आपको लेना है दो लौंग के जोड़े। बहुत ध्यान से इस उपाय को समझना। यदि आपके जीवन में समस्या है तो लौंग दूर करेंगे, यदि आपके जीवन में ग्रह क्लेश है तो शहद दूर करेंगे, यदि आपके जीवन के सौभाग्य की प्राप्ति कराना है तो इसीलिए शहद का आपको ये उपाय करना है। ध्यान रखना, माँ कात्यायनी को शहद जो है वो अत्यधिक प्रिय है, इसीलिए शहद का उपाय आपको करना चाहिए। देखिए, करना क्या है, आपको पान के पत्ते के ऊपर शहद लगाना है। वहीं पर माता के सामने शहद लगाएंगे, लेकिन आपको शहद लगाते समय क्लीम श्री त्रिनेत्राय नमः इस मंत्र का जाप करना है। या तो आप ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। कम से कम 11 बार या तो 108 बार आपको जाप करते हुए आपको पूरे पत्ते पर आपको शहद लगा देना है। आ गई आपको बात समझ में? इस प्रकार से आपको ये उपाय करना है। दीपक से माता रानी की आरती करना है, ठीक है। अब इस पत्ते को उठाना है और आपको आपके घर के सबसे नज़दीक में जो भी देवी का मंदिर है, आप देवी के मंदिर में भी जा करके ये देवी को अर्पित कर सकते हैं पान का पत्ता जिसके ऊपर शहद है। शहद के ऊपर आप दो लौंग के जोड़े भी रख सकते हैं। यदि आपके जीवन में कुछ ज़्यादा समस्या है तो अगर आप विवाह की प्राप्ति के लिए कर रहे हैं, धन प्राप्ति के लिए कर रहे हैं, तो केवल शहद ही लगा रहने दें। आ गई आपको बात समझ में? यदि आपके जीवन में समस्या ज़्यादा है तो फिर दो लौंग के जोड़े भी उसके ऊपर आप रख सकते हैं, ठीक है।
आप ये जो आप ये जो पत्ता है आपको माता रानी के मंदिर में आपको रख करके आना है, माता रानी के चरणों में अर्पित करके आना है। बहुत ही आसान सा ये उपाय है। देखिए, यदि आपके घर के आसपास देवी माता का मंदिर नहीं है या आप नहीं जा सकते, वहाँ पर भीड़ बहुत ज़्यादा है, तो आप क्या करेंगे, ये जो पत्ता है आपको कहाँ पर रखना है, भगवान शिव के मंदिर में। भगवान शिव के मंदिर में शिवलिंग के वहाँ पर, पार्वती माता के हस्त कमल के वहाँ पर, देखो वीडियो के अंदर बताने का प्रयास कर रहा हूँ, यहाँ पर आपको ये पत्ता रख देना है और प्रार्थना करना है कि मेरा विवाह जो है शीघ्र हो जाए, मेरे विवाह में जो भी अड़चने आ रही हैं वो दूर हो जाए। साथ ही साथ जो भी आपकी कामना है उस कामना को लेकर के पति पत्नी में झगड़े चलते हैं तो वो समस्या दूर हो, ऐसी कामना करते हुए ये आपको पान का पत्ता माता पार्वती के हस्त कमल पे रख देना है। देखिए, बहुत ही आसान सा उपाय है। ये उपाय आपको सूर्यास्त के बाद ही करना है। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।